दोस्तों ये है मेरे पास Samsung Galaxy S twenty one F E five G। इस वाले फ़ोन को मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। अब आप लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे इसको यूज़ करते हुए मुझे एक साल से ऊपर हो गया। इसकी जो परफॉर्मेंस है और यहाँ पे जो कैमरे की जो यहाँ पे रिजल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया निकल के आते हैं। और यहाँ पे जब मैंने इसको आईफोन थर्टीन प्रो से भी जब मैंने इसको कंपेयर किया था, हालांकि ये आईफोन को बीट तो नहीं कर पाया, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं ऐसा फील हुआ कि ये आईफोन से कम नहीं है। बाकी अगर यहाँ पे Oppo F twenty five Pro five G की बात करें तो ये फ़ोन मतलब इस बार Oppo ने काफ़ी बैलेंस फ़ोन यहाँ पे दिया है, जो कि अक्सर F सीरीज़ के फ़ोन इतने अच्छे नहीं होते थे, लेकिन ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया निकल के आता है। तो हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके कलर्स ऑप्शन से, तो फिर आपको अच्छे कलर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन आपको Samsung में थोड़े से ज़्यादा मिल जाएंगे। इसके बाद अगर यहाँ पे फिजिकल ओवरव्यू की बात की जाए तो फिर दोनों ही फोन्स का जो बैक पैनल है वो प्लास्टिक का बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों। इसके बाद यहाँ पे अगर Oppo की बात करें तो इसका जो रेड वाला जो कलर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं ये थोड़ा सा मैट फिनिश के साथ में आता है और ये थोड़ा सा मतलब लाइटनिंग इफेक्ट्स आपको देगा, जैसे कि मतलब रेड भी हल्का सा हो जाएगा, कहीं कहीं हल्का सा ब्लैक हो जाएगा, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। लेकिन जो इसका एक और जो ब्लू सा कलर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं ये यहाँ पे ग्लॉसी फिनिश के साथ में, तो ये चीज़ का आपको यहाँ पे मतलब ध्यान रखना है। इसके बाद अगर यहाँ पे Samsung की बात करें तो यहाँ पे आपको सभी कलर्स में आपको यहाँ पे मैट फिनिश देखने को मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पे जो फ्रेम्स हैं वो यहाँ पे दोनों ही फोन्स के आपको स्लाइटली मतलब फ्लैट ही आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन जो फ्रेम्स हैं वो Oppo के यहाँ पे प्लास्टिक के, लेकिन Samsung के आपको यहाँ पे मेटल के देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे Samsung थोड़ा सा आगे निकल जाता है। इसके बाद आपको दोनों ही फोन में ट्रिपल यानी कि तीन कैमरे के आपको यहाँ पे सेटअप देखने को मिल जाएगा। Oppo में आपको यहाँ पे एक बटन लेआउट डिजाइन तो मिलती है, लेकिन एक रेक्टेंगुलर एक मॉड्यूल है। बाकी Samsung में भी आपको यहाँ पे बटन लेआउट डिजाइन देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए बिल्ड क्वालिटी में कहीं ना कहीं Samsung थोड़ा सा आगे, बाकी डिजाइन तो दोनों का ही ठीक है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें फॉर्म फैक्टर की, तो फिर यहाँ पे जो फॉर्म फैक्टर है वो Oppo का स्लाइटली बेटर है Samsung से। ये फोन थोड़ा सा पतला है, थोड़ा सा मतलब वेट भी इसका ठीक ठाक है। Samsung का वेट तो ठीक है, लेकिन हल्की सी मोटाई थोड़ी सी ज़्यादा है। बाकी Samsung में इन हैंड फील में मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आती, क्योंकि ये फोन थोड़ा सा छोटे साइज का है, तो वहाँ पे आपको इन हैंड फील में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें इन द बॉक्स कंटेंट की, तो फिर आपको Oppo में सभी कंटेंट देखने को मिल जाएंगे, चाहे तो बैक कवर हो गया, सिक्सटी सेवन वॉट का एक सुपर फास्ट चार्जर आपको इन द बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ पे हालांकि ईयरफोन नहीं मिलते, स्क्रीन गार्ड आपको प्री, जो प्री अप्लाइड होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। Samsung की बात करें तो यहाँ पे आपको बैक कवर, चार्जर कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। ये जो चार्जर आप लोग दे पा रहे हैं पच्चीस वॉट का, ये मैंने अलग से बाय किया है और यहाँ पे मतलब Samsung का थोड़ा सा महंगा आता है। बाकी इसमें आपको ईयरफोन, स्क्रीन गार्ड कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, सब कुछ आपको यहाँ पे अलग से बाय करना पड़ेगा। इसके बाद आपको दोनों ही फोन्स में यूएसबी टाइप से जो चार्जिंग केबल होता है वो आपको इन द बॉक्स में मिल जाएगी। सिम ट्रे, इजेक्टर पिन भी देखने को मिल जाती है। इसके बाद अगर यहाँ पे बैटरी बैकअप चार्जिंग की बात की जाए तो Oppo में आपको पाँच हज़ार एम एच का एक काफ़ी बड़ा सा आपको साइज मिल जाता है। इसके बाद भी फोन काफ़ी पतला और काफ़ी हल्का है। इसके बाद आपको यहाँ पे सिक्सटी सेवन what का एक सुपर फास्ट जो चार्जर है वो आपको इन द बॉक्स में मिल जाता है। तो फिर ये फोन यहाँ पे पचास मिनट के आसपास यहाँ पे फुल चार्ज हो जाना चाहिए। इसके बाद अगर यहाँ पे Samsung की बात करें तो यहाँ पे आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है। और मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर देना चाहूँगा कि यहाँ पे मेरे पास जो वेरिएंट है वो यहाँ पे एक्सिनॉस इक्कीस सौ वाला है।
मेरे पास यहाँ पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला नहीं है, तो फिर अगर आप लोग यहाँ पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ में जाएंगे तो वहाँ पे आपको बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाएगा, मतलब एटलीस्ट आपको यहाँ पे एक दिन तक की तो मिल ही जाएगा। लेकिन जो मेरा वाला जो एक्सिनॉस वाला वेरिएंट है इसमें ये फोन मुझे दिन में दो बार तो मतलब चार्ज करना ही करना पड़ जाता है, और बाकी चार्जर भी इसमें आपको इन द बॉक्स में नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पे कुछ प्रीमियम फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि wireless charging, reverse wireless charging आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे, जो चीज़ आपको Oppo में और यहाँ पे इस वाले प्राइस रेंज में जनरली आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये प्रीमियम फीचर्स के लिए आप लोग यहाँ पे Samsung की तरफ यहाँ पे जा सकते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कैमरास की, तो यहाँ पे नो डाउट कि मैं यहाँ पे पहले बोल सकता हूँ कि यहाँ पे Samsung ही इसमें विनर होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मेगा पिक्सल का मेन और अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें आपको मेन कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। आठ मेगा पिक्सल का एक और आपको यहाँ पे टेली फोटो लेंस मिल जाता है, ये भी प्रीमियम जो लेंस है, मतलब ओ I S के साथ में आता है, जिसमें आप लोग यहाँ पे थर्टी एस तक यहाँ पे जूमिंग कर सकते हैं। Oppo की बात करें तो यहाँ पे भी आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप मिलता है, लेकिन सेटअप कुछ इतना खास नहीं है, आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन कैमरा मिलता है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पे आपको ओमनी विजन वाला सेंसर मिल रहा है, तो ओमनी विजन वाले सेंसर मेरे हिसाब से थोड़े से सस्ते आते हैं। बाकी अल्ट्रा वाइड कैमरा इसका ठीक है, आठ मेगा पिक्सल का है, लेकिन यहाँ पे सोनी का सेंसर है। लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पे वीडियो शूट आप लोग दोनों ही फोन से फोर के तक ही निकाल पाएंगे। सेल्फी की बात करें तो फिर आपको दोनों में बत्तीस बत्तीस मेगा पिक्सल की सेल्फी मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे भी अच्छा काम ये किया गया है कि दोनों ही फोन से आप लोग यहाँ पे सेल्फी से फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो मतलब व्लॉगिंग के लिए ये दोनों फोन परफेक्ट रहने वाले हैं। तो फिर अब मैं फाइनली आपको यहाँ पे Samsung के कुछ आपको रिजल्ट आपको शो कर देता हूँ, आप लोग इंडोर के देख लीजिए, आउटडोर के देख लीजिए, इसकी जो डायनेमिक रेंज है, एज डिटेक्शन, शार्पनेस, डिटेल्स आपको यहाँ पे सभी कुछ काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा। वहाँ पे आपको कोई भी इशू नहीं होगा। जब मैंने यहाँ पे इसको आईफोन थर्टीन प्रो से भी कंपेयर किया था तो वहाँ पे भी मतलब जो Samsung है उसको बीट तो नहीं कर पाया जैसे मैंने कहा, लेकिन यहाँ पे इसके रिजल्ट किसी आईफोन से कम नहीं। इसका back camera, ultra wide camera, telephoto lens भी इसका ठीक है, मतलब जो मेन और अल्ट्रा वाइड कैमरा है उसमें ज्यादा फर्क नहीं, कलर शिफ्टिंग इशू नहीं, क्योंकि वो बारह मेगापिक्सल का है और यहाँ पे जो इसका टेलीफोटो लेंस है वो सिर्फ और सिर्फ आठ मेगापिक्सल का है। इसी वजह से आपको यहाँ पे डिटेल्स थोड़ी सी कम ही देखने को मिलेंगी। वो आप लोग एज अ यहाँ पे फन पर्पस के लिए आप लोग उसको यहाँ पे यूज कर सकते हैं। थर्टी एस की आपको यहाँ पे जूमिंग मिल जाएगी, शॉर्ट अच्छे मिल जाएंगे। लेकिन सेल्फी की बात करें तो इसकी सेल्फी बैक कैमरे के उतनी ज़्यादा प्रीमियम नहीं है, हालांकि है बहुत अच्छी। इसमें आपको सभी कुछ जो डायनेमिक रेंज है, एज जो डिटेक्शन होता है, पोर्ट्रेट जो यहाँ पे शॉर्ट्स होते हैं, मतलब जिसमें जो बैकग्राउंड होता है वहाँ पे ब्लर होता है, वो सभी कुछ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया से कर लेता है। लेकिन फिर भी सेल्फी जो मिड रेंज होती है फ्लैगशिप में फ़र्क होता है, तो यहाँ पे मिड रेंज ही आपको देखने मिलेगी। लेकिन यहाँ पे अगर Oppo की बात करें तो इसका यहाँ पे मेन कैमरा कुछ खास नहीं, चूंकि इसमें ओ I S नहीं है, ओमनी विजन वाला सेंसर है। सोनी का सेंसर होता तो फिर मैं यहाँ पे मान सकता था। बाकी अल्ट्रा वाइड कैमरा इसका ठीक है और दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस से आप लोग यहाँ पे क्या ही कर लेंगे, और सेल्फी इसकी ठीक है। तो फिर यहाँ पे ओवरऑल अगर यहाँ पे देखा जाए तो कैमरे के लिए आप लोग यहाँ पे Samsung की ही तरफ जाइए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें डिस्प्ले की, तो यहाँ पे जो डिस्प्ले है उसकी क्वालिटी कहीं ना कहीं Oppo की थोड़ी सी बेटर है, क्योंकि आपको इसमें थोड़ा सा बड़ा साइज मिल जाता है। Samsung का साइज थोड़ा सा यहाँ पे छोटा है तो उसके इन हैंड फील काफी सही आता है। बाकी आपको जो क्वालिटी है आपको दोनों में फुल एच डी प्लस एक एमोलेड पैनल देखने को मिल जाएगा। Samsung में मैं, मैंने यहाँ पे टेस्ट मतलब किया है तो काफी बढ़िया इसके यहाँ पे कलर्स निकल के आते हैं, पंची कलर्स होते हैं, आईफोन की तरह यहाँ पे डुल नहीं है, काफी बढ़िया आपको यहाँ पे इसमें कलर्स देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो Samsung की बेटर है, क्योंकि यहाँ पे विक्टस की है, हंड्रेड एंड ट्वेंटी हर्ट्ज का हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको दोनों ही फोन्स में देखने को मिल जाएगा, तो फिर गेमिंग काफी स्मूथ हो जाएगी। बाकी कोई भी काम करेंगे तो डिस्प्ले स्मूथ ही काम करेंगे। और जो ब्राइटनेस है दोनों फोन्स की ठीक है, लेकिन Samsung की थोड़ी सी ज्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड निट्स की है, तो इसकी जो आउटडोर विजिबिलिटी है धूप वाली वो थोड़ी सी ज्यादा बेटर होगी। हालांकि Oppo की भी काफी सही है। बाकी एच डी आर टेन प्लस जैसे प्रीमियम फीचर आपको दोनों ही फोन में देखने मिल जाएंगे।
लेकिन जो 10 बिट वाला पैनल है ये आपको Oppo में देखने मिलता है। इसकी वजह से आपको कलर्स थोड़े से और ज़्यादा रिच कलर आपको देखने मिल जाएंगे। तो फिर यहाँ पे क्वालिटी में कहीं ना कहीं Oppo थोड़ा सा आगे है, लेकिन यहाँ पे फिर भी जो Samsung है वो प्रोटेक्शन और ब्राइटनेस में Oppo को अभी भी यहाँ पे बीट कर दे रहा है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे मैंने जैसे मतलब आपको यहाँ पे बताया था स्टार्टिंग में कि यहाँ पे मेरे पास जो एक्सिनॉस 2100 वाला वेरिएंट है, मेरे पास ट्रिपल एट वाला नहीं है, लेकिन आप लोग जो बाय कीजिएगा वो यहाँ पे ट्रिपल एट वाला ही कीजिएगा, एक्सिनॉस गलती से भी बाय मत कीजिएगा, क्योंकि ये चिपसेट तो काफ़ी पावरफुल है, आपके सभी काम कर देगी, गेमिंग, फोर के वीडियो एडिटिंग सभी कुछ कर लीजिए, लेकिन हीट कर जाएगी तो क्या ही फायदा इसका। इसलिए आप लोग यहाँ पे ट्रिपल एट के साथ में जाएंगे तो वहाँ पे आपको परफॉर्मेंस और बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर Oppo की बात करें तो यहाँ पे चिपसेट मतलब ठीक ठाक यूज़ की गई है, थोड़ी सी बेटर यहाँ पे लोग मतलब यूज़ मतलब की जा सकती थी, लेकिन Oppo, Vivo ये सब जितने भी फोन्स होते हैं इनके, तो इसमें परफॉर्मेंस हमको थोड़ी सी कम ही देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको MediaTek Dimensity seven zero five zero मिल जाती है। अब ये कोई नई चिपसेट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे MediaTek ने पहले 900 लॉन्च की, फिर 920, फिर 1080, फिर इसको यहाँ पे लॉन्च कर दिया। सभी चिपसेट सेम टू सेम है, हल्का फुल्का एक आध दो फीचर यहाँ पे कम ज़्यादा करके यहाँ पे ये चिपसेट यहाँ पे लॉन्च की गई है। हालांकि परफॉर्मेंस आपको ठीक मिल जाएगी, इसमें भी आप लोग यहाँ पे सभी काम कर पाएंगे, फोर के वीडियो एडिटिंग, गेमिंग सभी कुछ कर सकते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस के लिए Samsung का आप लोग यहाँ पे ट्रिपल एट के साथ में ही जाइएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे भी अभी भी Samsung ही विनर है, क्योंकि यहाँ पे ये फोन एंड्रॉइड 12 के साथ में तो लॉन्च हुआ था, लेकिन यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 16 तक की अपडेट्स मिलेंगे। इसके बाद आपको Knox security, secure folder, Samsung DeX जैसे आपको प्रीमियम फीचर मिल जाते हैं, मतलब सिक्योरिटी के भी यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू से ये फोन काफी ज्यादा बढ़िया, मतलब एक यहाँ पे डेडिकेटेड यहाँ पे चिप लगाई गई है। Oppo में कोई सिक्योरिटी को लेकर कोई बात नहीं की गई है, ये फोन यहाँ पे कलर ओएस पे बेस्ड है, ब्लोटवेयर्स और एड्स थोड़े बहुत आपको देखने मिलेंगे। बाकी एंड्रॉइड 14 पे ये अच्छी बात है, लेकिन इसमें भी आपको सिर्फ सिर्फ एंड्रॉइड 16 तक की अपडेट्स मिलेंगे, तो सॉफ्टवेयर में अभी भी Samsung ही आगे है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कुछ और फीचर्स की, तो फिर आपको दोनों में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। मैंने यहाँ पे Samsung का टेस्ट किया है, काफी फास्ट काम करता है, एक बार में खुल जाता है, एक्यूरेट है। फेस अनलॉक ऑप्शन है, three point five M audio का सपोर्ट नहीं है। बाकी आपको Samsung में दो स्पीकर मिलते हैं, Oppo में आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलेगा। I P sixty eight की रेटिंग आपको Samsung में मिलती है, Oppo में आपको ये रेटिंग देखने को नहीं मिलेगी, I P sixty five वाली है। तो ये फोन वाटरप्रूफ नहीं हुआ, लेकिन Samsung वाला फोन वाटरप्रूफ है, अंदर वाटर आप लोग इसको ले जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एनएफसी का सपोर्ट आपको यहाँ पे Samsung में देखने को मिल जाता है, I R blaster नहीं है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें वेरिएंट और रेट की, तो यहाँ पे दोनों फोन दो दो वेरिएंट में यहाँ पे लॉन्च किए गए। Samsung वाला फोन जो ट्रिपल एट के साथ में, वो भी आपको अब तीस हजार या उससे नीचे आपको ऑफर लगा के मिल जाएगा। तो फिर अब फाइनली बात आती है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की कि आपको कौन सा फोन बाय करना चाहिए। डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे अभी भी Samsung की ही तरफ जाइए, लेकिन मैं यहाँ पे बार बार कह रहा हूँ आप लोग ट्रिपल एट के साथ में ही जाएगा। एक्सिनॉस वाला वर्जन दो चार हज़ार रुपये का सस्ता मिल जाए तो भी मत लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, कुछ premium feature I P sixty eight और यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग, कैमरा एकदम यहाँ पे मतलब टॉप ऑफ द लाइन आपको देखने मिल जाएगा। Oppo वाला फोन हाँ मतलब थोड़ा सा सस्ता तो है, लेकिन अगर ये फोन आपको और भी थोड़ा सा मतलब सस्ते मिल जाए, जैसे कि ये लोग ने I think चौबीस हज़ार का यहाँ पे लॉन्च किया है, तो अगर ये आपको बीस बीस हज़ार तक की मिल जाता है ऑफर ऑफर लगा के, तो फिर ये फोन काफी ज्यादा आपके लिए सही रहेगा। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए।